आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। यार WhatsApp ग्रुप जो है ना, ये Google से एक्सेसिबल है। ये खबर बड़ी डराने वाली है। वैसे ही WhatsApp की नई privacy पॉलिसी आ गई है, लेक्चर उस पर अवेलेबल है। मैं एक लेक्चर लूंगा कि क्या प्रोफाइल पिक्चर और आपके मैसेजेस भी कॉम्प्रोमाइज होंगे, फेसबुक उनको भी ले लेगा। इस पे मैं एक सेपरेट लेक्चर लूंगा। तो WhatsApp ग्रुप्स जो हैं, that it may be accessible publicly via Google search. आपका कोई WhatsApp ग्रुप है और अगर Google में, जैसे मान लो फैमिली, ग्रेट फैमिली नाम से WhatsApp ग्रुप है और Google में किसी ने टाइप कर दिया ग्रेट फैमिली, आपका वो WhatsApp ग्रुप आ जाएगा और वो इंसान उसको ज्वाइन भी कर सकता है। अभी कितना खतरनाक है आप समझ ही सकते होंगे। एक बार WhatsApp किसी ने ज्वाइन किया, नंबर तो हो ही जाता है शेयर, प्रोफाइल भी हो जाती है शेयर। लेक्चर में हम जानेंगे इसका क्या मतलब मायने है। अच्छा, हमने ढेर सारी Test Series, सारे एग्जाम्स की Test Series निकाली है। IBACIO की रिसेंट है, सिर्फ और सिर्फ 499 आपको पे करने हैं, आप जरूर ज्वाइन करिए। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, फेब से मैं ट्रैवल करूंगा। अगर आप मुझसे वन टू वन इंटरेक्ट करना चाहते हैं तो मुझे यहाँ पे फॉलो करें, क्योंकि यहीं पे मैं अपडेट डालूंगा। तो आप देख सकते हैं कि जो भी डिटेल्स है, भाई देखो अभी तो भारत WhatsApp से ही चल रहा है। देखो आत्मनिर्भर तो हमको बनना है, लेकिन क्या हम आत्मनिर्भर बन पाए हैं? नहीं। जहां चाइना ने सारे फॉरेन प्लेयर्स को लात मार के भगा दिया, भारत ऐसा नहीं कर पाया। इनफैक्ट भारत में जो कंपनीज आई, Flipkart, rise and fall of Sachin Bansal, मतलब बंसल ब्रदर्स, हालांकि दोनों भाई नहीं है, लेकिन मैंने उनकी उन, उस टॉपिक को कवर किया है। उसमें आप देखेंगे कि वो कंपनी इतनी तेजी से आगे बढ़ी और उन दोनों का अंत अच्छा नहीं हुआ। वो एक्चुअली में फॉरेन कंपनी के पास ही चला गया। सेम चीज जितनी भी इंडियन कंपनीज हैं उनके साथ है। आप देखेंगे उसमें चाइनीज स्टेक्स या फॉरेन स्टेक है ही, फॉरेन वाले इन्वेस्टमेंट करते हैं भाई। एनपीसीआई, यूपीआई शानदार, यूपीआई जबरदस्त हिट था, लेकिन अगर आप यूपीआई को देखें तो फोन पे, Google पे, WhatsApp तीनों फॉरेन कंपनीज है, कंट्रोल उनके पास है। तो आप समझ सकते हैं कि आत्मनिर्भर बन, बनते तो हैं हम, हम अपना बनाते हैं एनपीसीआई, यूपीआई ये सब, लेकिन वो अल्टीमेटली चला जाता है फॉरेन प्लेयर्स के पास। अब दोस्तों ऐसा है, भारत में WhatsApp ग्रुप बनाए जाते हैं और इसमें ज्यादातर इंपॉर्टेंट होता है भाई ऑफिस का WhatsApp ग्रुप होता है, है कि नहीं? कोई भी काम होगा वो WhatsApp से ही चल रहा है, कुछ भी वर्क फ्रॉम होम में तो WhatsApp बहुत और ज्यादा बढ़ा। तो WhatsApp ग्रुप की डिटेल्स Google पे अवेलेबल हो सकती है और कोई भी अननोन पर्सन जो आपको जानता भी ना हो वो उस WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन कर सकता है, आपकी प्राइवेट ग्रुप चैट को एक्सेस कर सकता है Google सर्च से। It is possible.
2019 में यह प्रॉब्लम आई थी, लेकिन इसको फिक्स कर लिया गया था। अब दोबारा से प्रॉब्लम आ गई है। अब दोस्तों इसकी डिटेल्स क्या है, कैसे आप बच सकते हैं, हम इस लेक्चर में जानेंगे। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, अभी 12,700 सब्सक्राइबर है, आप यही वाला ज्वाइन करिएगा, इस पे आपको पीडीएफ्स मिल जाएगी। देखो, अगर आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप चैट्स को इंडेक्स करते हो, उसमें एक ऑप्शन आता है, अगर आप उसको इंडेक्स्ड कर रहे हो तो ये, ये जो लिंक्स हैं व्हाट्सएप ग्रुप के, प्राइवेट ग्रुप के, ये वेब में फैल जाते हैं और Google में इसको सर्च किया जा सकता है और कोई ज्वाइन भी कर सकता है। अब एक बार इसने ग्रुप ज्वाइन कर लिया तो आपके फोन नंबर्स भी आ जाएंगे, आपकी प्रोफाइल पिक्चर भी आ जाएगी, पूरी चैट कॉम्प्रोमाइज हो सकती है। अब मान लो कोई स्ट्रेंजर है, भाई देखो ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप जो है वो कम से कम छोटा ग्रुप है तो ठीक है, लेकिन आमतौर पे ग्रुप छोटे होते नहीं है, उसमें कम से कम 10 से 15 मेंबर्स तो होंगे, ये मिनिमम बात कर रहा हूं। ऑफिस की बात कर रहे हैं तो उसमें 30 से 40 आ जाते हैं सारे एम्प्लॉइज। अब एक और अगर ऐड हो जाएगा तो क्या किसी को फर्क पड़ेगा? तो यहां पे जो स्ट्रेंजर है वो बहुत टाइम तक इस ग्रुप में रह सकता है, सब कुछ एक्सेस करेगा। साथ ही साथ अगर आप उसको हटा भी देंगे तब भी वो सबसे पहले आपके नंबर्स उड़ाएगा, जो भी नंबर्स हैं वो व्हाट्सएप ग्रुप में जितने भी नंबर्स हैं वो सब ले लेगा, हटा दो, लेकिन वो नंबर्स तो उसके पास है, यही उसको चाहिए था। तो इसीलिए ये खतरनाक हो जाता भैया, Google पे कोई चीज अगर अवेलेबल होगी तो वो तो उसके तो परिणाम फिर बड़े खतरनाक है, क्योंकि ये तो प्राइवेट है ना। आप नहीं चाहेंगे कि आपकी व्हाट्सएप चैट, अगर <laughs> व्हाट्सएप चैट पे तो पता नहीं लोग क्या क्या गोल खिलाते हैं, तो अगर वो Google पे अवेलेबल होगी तो, तो धज्जियां उड़ेंगी, समझ लीजिए। अब मार्च से ही व्हाट्सएप ने नो इंडेक्स टैग, मैंने क्या बताया कि इस अगर ये टैग, ये जो चैट्स हैं वो इंडेक्स हो गई तब ये शेयर होगा। तो यहां पे no index tag on all deep link pages, ये व्हाट्सएप ने मार्च से इंक्लूड किया है। अब Google के हिसाब से कि इससे आपकी प्राइवेट चैट इंडेक्स हो ही नहीं सकती। अब यहां पे बोल रहा है व्हाट्सएप कि हमने अपना फीडबैक Google को दिया है कि इन चैट्स को इंडेक्स ना करें। मतलब कोई भी अगर इस ग्रुप को ज्वाइन करता है, मान लो कि ये Google सर्च में आ भी गया और कोई भी अगर इंडेक्स नहीं है, वो कोई भी इस ग्रुप को ज्वाइन करेगा तो तुरंत जो भी मेंबर है ग्रुप में उसके पास एक नोटिस जाता है और एडमिन के पास भी नोटिस जाता है। तो एडमिन जो है वो या तो उसको हटा सकता है या फिर ग्रुप इनवाइट लिंक को ही चेंज कर सकता है। तो ये एक अच्छी बात है, सेफर साइड पे आप रहेंगे। अब आपको पता ही है कि इनवाइट लिंक, हर चीज का एक इनवाइट लिंक होता है। आप कुछ भी, जैसे आप Google पे यूज करते हैं तो Google पे का भी एक इनवाइट लिंक आता है ना, हर एक ऐप में एक इनवाइट लिंक होता है, आपको आपके पास वो मैसेज आ जाएगा इनवाइट लिंक, ठीक है। तो व्हाट्सएप का भी इनवाइट लिंक होता है। तो यहां पे वो लिंक्स जो यूजर्स प्राइवेटली शेयर करना चाहते हैं, it should not be publicly accessible, उसको पब्लिकली एक्सेसिबल नहीं होना चाहिए। मैंने अगर किसी को इनवाइट लिंक भेजा तो उसी को जाए ना, वो Google पे थोड़ी ना जाएगा। तो इसका कहने का यह मतलब है। 2019 में भी सेम इशू हुआ था, यहां पे जो सिक्योरिटी रिसर्चर्स हैं उन्होंने फेसबुक पे इसको रिपोर्ट किया था। हालांकि बाद में इसको फिक्स कर लिया गया था जब ये इश्यू पब्लिक हुआ था, क्योंकि बहुत सारी मीडिया अटेंशन इसने ली थी। खतरनाक है ना ये, कैसे आप लिंक को या कैसे आप WhatsApp चैट को Google पे डाल सकते हो। अब ये तो चैट की बात थी, क्या यूजर्स प्रोफाइल? यस, प्रोफाइल भी यहां पे इंडेक्स हो जाती है Google में। अब आप देखिए यहां पे जो लोगों के यूआरएल, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, भैया यूआरएल होता है ना, यूआरएल ही तो आप शेयर करते हो, वही इनवाइट लिंक्स, इन लिंक्स को ही तो यूआरएल बोला जाता है। तो ये जो यूआरएल आपका एक पर्टिकुलर यूआरएल होगा, ठीक है। मुझे किसी को कोई अगर मान लीजिए आपकी प्रोफाइल भेज सर्च कर रहा है तो मैं क्या करूंगा, आपकी यूजर प्रोफाइल को उसका यूआरएल जो है वो किसी से शेयर कर दूंगा। तो इंडिविजुअल यूआरएल भी एक पर्टिकुलर इंसान का, अभी तो हमने ग्रुप की बात की थी, वो भी Google पे सर्च हो सकता है। अब ये कितना खतरनाक है आप समझिए। आपका, आपकी प्रोफाइल Google पे सर्च, Google पे हो रही है, मतलब कोई भी मान लीजिए सिद्धांत अग्निहोत्री डालता है तो मेरी प्रोफाइल आ जाएगी, मेरा नंबर आ जाएगा। सबके साथ नहीं होता है ये, लेकिन अगर इंडेक्स है तो हो जाएगा ये, तो मेरा नंबर आ जाएगा, मेरा, मेरी पूरी प्रोफाइल आ जाएगी, मेरी प्रोफाइल फोटो आ जाएगी। भाई देखो फेसबुक के साथ तो ये होता ही है ना, अगर आप सिद्धांत अग्निहोत्री Google पे डालेंगे तो सबसे पहले मेरी प्रोफाइल आएगी, या StudyIQ डालेंगे तो उनकी प्रोफाइल आएगी। फेसबुक के साथ है, लेकिन WhatsApp काफी पर्सनल है। फेसबुक में कोई, फेसबुक इंस्टा में कोई पर्सनल नंबर थोड़ी ना शेयर होता है। यहां पे नंबर्स हैं, प्रोफाइल पिक्चर्स हैं, चैट्स हैं, चैट्स तो नहीं, सॉरी चैट्स नहीं, लेकिन ये सारी चीजें इज एक्सेसिबल। तो जून 2020 में इस इशू को मतलब रिपोर्ट किया था। अब ऐसा है दोस्तों कि ये जो इशू है, देखिए WhatsApp पे वैसे ही बड़ी दिक्कतें हैं। WhatsApp की जो नई privacy पॉलिसी है उसमें फेसबुक डेटा ले सकता है। हालांकि आप परेशान मत हो, इसमें प्राइवेट चैट्स और फोटोज नहीं ली जाएंगी, वो खाली डेटा लेगा। लेकिन अब WhatsApp यहां पे फेसबुक ने कोई ऑप्शन नहीं दिया है। अगर आपको नहीं करना है, इस पॉलिसी में नहीं जाना है, ये नहीं एक्सेप्ट करनी है, तो आप अकाउंट डिलीट कर दो। अब अकाउंट कैसे डिलीट कर सकते हैं भाई? WhatsApp की हमको आदत हो चुकी है, 2-3 साल से हम WhatsApp लगातार WhatsApp जो है वो यूज कर रहे हैं। कितने सारे we chat आया, we chat तो खैर चाइना का है, और बहुत सारे आए थे ना, लेकिन अल्टीमेटली WhatsApp ने बाजी मार ली। और WhatsApp पे आप पेमेंट भी तो कर सकते हैं, आप वो पेमेंट वाला डेटा भी जाएगा बेटा। अभी 3 सबसे बड़े पेमेंट हैं, ठीक है, WhatsApp से आप पेमेंट कर सकते हैं, Google पे और फोन पे, तीनों अमेरिका के पास है, अमेरिकन जायंट्स के पास है, अमेजॉन पे भी है, लेकिन अभी वो इतना ज्यादा डेवलप नहीं हो पाया है, समझे? तो सतर्क रहिए। इंस्टा पे तो मैं आ ही गया हूं, यहां आप मुझे फॉलो करिए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.